मोदी जी इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव के साथ साथ लोकसभा चुनाव करवा देंगे। मोदी जी एक देश एक चुनाव की तरफ बढ़ रहे हैं। मोदी जी संसद के विशेष सत्र में महिला आरक्षण बिल पास कराकर महिलाओं का दिल जीत लेंगे और फिर चुनाव जीत जाएँगे। मोदी जी देश को इंडिया की जगह भारत घोषित कर देंगे और एक बड़े वर्ग का दिल जीत जाएँगे और वोट भी जीत जाएँगे। तमाम तरह की बातें कही जा रही हैं। मुझे नहीं मालूम मोदी जी क्या करेंगे, आप में से भी किसी को नहीं मालूम कि मोदी जी के मन की बात क्या है, लेकिन मैं एक बात अच्छी तरह से जानता हूँ कि अगर मोदी जी 2024 में डूबे तो अपने साथ साथ पूरे शेयर बाजार को भी ले डूबेंगे। नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले सात आठ मिनट मैं आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूँगा। मेरा आपसे इतना सा आग्रह है कि वीडियो पूरा देखिए, अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और घंटी जैसी आकृति बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नया वीडियो आए तो तत्काल आपको जानकारी मिल जाए। आप मेंबरशिप ड्राइव में भी जा सकते हैं। लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है। तो मॉर्गन स्टैनली स्टैनली की एक रिपोर्ट है। मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट कहती है कि अगर मोदी जी 2024 का चुनाव 2019 की तरह जीत गए तो शेयर बाजार 10 परसेंट बढ़ जाएगा। अच्छी बात है। आज की तारीख में यानी 1 सितंबर को शेयर बाजार करीब इकसठ हजार पर था। माना जा रहा है कि जिस रफ्तार से उतार चढ़ाव के बीच में शेयर बाजार बढ़ रहा है, मई 2024 में जब लोकसभा चुनाव के नतीजे आएँगे तो इकहत्तर हजार के आसपास होगा। यानी जिस दिन नतीजे आएँगे उस दिन बाजार इकहत्तर हजार पर उसके एक दिन पहले बंद हुआ होगा, मोटे तौर पर, मोटा अनुमान है। अब नतीजे 2024 में वाजपेयी जी की सरकार गिरी थी तो 17 परसेंट बाजार गिर गया था, 17 परसेंट बाजार टूटा था। इस बार कहा जा रहा है कि अगर मोदी जी डूबे तो शेयर बाजार की लुटिया डूब जाएगी पूरी तरह से। शेयर बाजार 40 परसेंट नीचे आ जाएगा, इकहत्तर हजार की जगह धड़ाम से गिरकर इकतालीस बयालीस हजार पर आ जाएगा। अब आप कहेंगे कि शेयर बाजार की नज़र में क्या उनको ये आशंका सता रही है कि मोदी हार रहे हैं, और हार भी इस कदर जबर, जबरदस्त रहे हैं कि गठबंधन के साथ भी सरकार बनाने की स्थिति में नहीं है, या फिर बीजेपी सरकार बना लेगी लेकिन मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं होंगे और उसका असर, कुअसर शेयर बाजार पर पड़ेगा। बड़ा इंटरेस्टिंग फिगर है। अब देखिए ये मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट क्या कहती है। अगर बीजेपी को 260 सीटों पर अटक गई बीजेपी। 260, 272 चाहिए बहुमत के लिए, 260 पर अटक गई तो आसानी से शेयर बाजार को लगता है कि मोदी जी सरकार बना लेंगे और 5 परसेंट का करेक्शन आएगा शेयर बाजार में, शेयर बाजार 5 परसेंट बढ़ जाएगा। अगर मोदी को 240 सीटें मिलती हैं तो भी शेयर बाजार को उम्मीद है कि मोदी जोड़ तोड़ कर कर सरकार बना लेंगे और खुद भी प्रधानमंत्री बन जाएँगे। और ऐसे में थोड़े से हल्के झटके सहकर शेयर बाजार 5 से 7 परसेंट का करेक्शन कर लेगा। आगे आगे खतरनाक स्थितियाँ हैं मोदी जी के लिए। अगर बीजेपी 225 पर, मोदी सर 225 पर अटक जाते हैं तो फिर शेयर बाजार को शक है कि सरकार भी पता नहीं बन पाएगी या नहीं बन पाएगी, या सरकार जैसे तैसे बन गई तो मोदी जी प्रधानमंत्री बन पाएँगे या नहीं बन पाएँगे, और ऐसे में शेयर बाजार लुढ़क जाएगा 20 से 25 परसेंट नीचे। 20 से जो इकहत्तर हजार करीब होगा उस दिन, उसमें 20 से 25 परसेंट की भयंकर गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन यहीं पर नहीं शेयर बाजार रुकता है। स्टैनली मॉर्गन की रिपोर्ट आगे कहती है कि अगर मोदी की 200 से कम सीटें आई तो ना तो बीजेपी के गठबंधन की सरकार बन पाएगी, हो सकता है जोड़ तोड़ करके बन जाए, लेकिन निश्चित रूप से मोदी प्रधानमंत्री के रूप में सामने नहीं होंगे। और ऐसे में शेयर बाजार 30 से 40 परसेंट धड़ाम से गिर जाएगा। इकहत्तर हजार की जगह इकतालीस बयालीस हजार पर आ जाएगा, 30 से 40 परसेंट नीचे गिर जाएगा। आप कहेंगे ये तो शेयर बाजार के आंकड़े हैं, इसका वास्तविक स्थिति या अभी जो सर्वे आ रहे हैं उनसे तो कोई लेना देना नहीं है। टाइम्स ऑफ जो इंडिया टुडे का mood of the nation survey है वो बता रहा है कि दो परसेंट का डिफरेंस रहेगा, लेकिन सीटों का डिफरेंस 100 से ज्यादा रहेगा। यानी एनडीए प्लस को 43 परसेंट वोट मिलेगा और सीटें 296 प्लस होंगी, और इंडिया प्लस को 41 परसेंट वोट मिलेगा और सीटें एक सौ nine, one ninety two, ninety four या वन नाइन्टी सिक्स के आसपास रहेंगी। लेकिन संजय कुमार सीएसडीएस के जो निदेशक हैं, सीएसडीएस लोकनीति के, उन्होंने भी एक सर्वे कराया था। उनका सर्वे एक अलग कहानी पेश करता है, जो शेयर बाजार की जो आशंका है उससे कुछ कुछ मेल खाता है। 2019 के विधानसभा चुनाव के हिसाब से एक हिसाब लगाया गया तो पता लगा कि एनडीए के खाते में 42.3 परसेंट वोट जा सकते हैं, लेकिन इंडिया के खाते में, जो इंडिया नया 28 पार्टियों का फ्रंट बना है, उसके हिस्से में 37.2 परसेंट वोट आ सकता है। 5 परसेंट का डिफरेंस है। 5 परसेंट का डिफरेंस अच्छा खासा होता है बाईपोलर चुनाव में। लेकिन लेकिन संजय कुमार आगे क्या कहते हैं कि जो वोलेटाइल स्थितियाँ हैं, जैसे मोदी का ग्राफ घट रहा है, अर्थव्यवस्था बिगड़ रही है, अगर अर्थव्यवस्था नहीं सुधरती है, मानसून इसी तरह दगा दे जाता है, महँगाई बढ़ती है इसी तरह से, बेरोजगारी इसी तरह से बढ़ती है, लोगों का आक्रोश फूटता है, गुस्सा सामने आता है और मोदी स्थितियों को संभाल नहीं पाते हैं। उधर इंडिया गठबंधन मजबूत हो जाता है, 400 सीटों पर, 450 सीटों पर बीजेपी के खिलाफ एक संयुक्त उम्मीदवार के लिए तैयार हो जाता है। अलग-अलग राज्यों में राज्यवार महागठबंधन बन जाते हैं, यानी कागजों में बिल्कुल सॉलिड हो जाता है गणित के हिसाब से, अर्थमेटिक के हिसाब से, तो बीजेपी की केमिस्ट्री को बिगाड़ सकता है। ये शेयर बाजार से इसकी आप तुलना कर सकते हैं। पाँच परसेंट का नेगेटिव, तीन परसेंट का नेगेटिव स्विंग, सीएसडीएस के अनुसार तीन परसेंट का नेगेटिव स्विंग बीजेपी को 303, 302 से 258 पर ले आएगा और एनडीए को और इंडिया को, इंडिया को जो 171 के आसपास है वो बढ़ाकर 201 तक पहुँचा देगा। यानी तीन परसेंट का नेगेटिव स्विंग अगर बीजेपी के खिलाफ गया तो बीजेपी 300 के आसपास से घटकर दो सौ अट्ठावन पर आ जाएगी और इंडिया 171 से उठकर 201 पर पहुँच जाएगा। और अगर पाँच परसेंट का नेगेटिव स्विंग गया बीजेपी के खिलाफ तो बीजेपी 229 पर आ जाएगी। दिल थाम कर बैठिए, बीजेपी 229 पर आ जाएगी और इंडिया उठकर 224 पर पहुँच जाएगा। संजय कुमार यहीं नहीं रुकते। संजय कुमार कहते हैं कि अगर इंडिया ने और अच्छा बेहतर प्रदर्शन किया एकता के हिसाब से और अपनी ताकत सामूहिक रूप से दिखाई, अल्टरनेट पेश करने में कामयाब हुए, कुछ बड़ा गेम चेंजिंग आइडिया लेकर आए कि हम महँगाई ऐसे रोकेंगे, बेरोजगारी ऐसे रोकेंगे और कुछ और व्यवस्थाएँ करेंगे जो उसको सोशल सिक्योरिटी योजनाएँ, तो और पाँच परसेंट से ज़्यादा का स्विंग हुआ तो फिर बीजेपी 200 से नीचे भी लुढ़क सकती है और इंडिया 250 के आसपास भी पहुँच सकता है। तो मोटा-मोटा ये आंकड़ा दोनों का जो मैंने बताया, सेंसेक्स भी यही बात कह रहा है और संजय कुमार भी यही बात कह रहे हैं। संजय कुमार तो विधानसभा चुनाव के हिसाब से एक जो अगर देखा जाए तो एनडीए के मुकाबले इंडिया वैसे ही आगे है, क्योंकि चार फोर वन टू ज़ीरो हमारे यहाँ देश भर में एमएलए हैं, जिसमें से अठारह सौ बावन एमएलए इंडिया के खाते में है, पंद्रह सौ पिचासी एनडीए के खाते में है। इनका वोट परसेंटेज 39.7 परसेंट इंडिया के हक में जाता है और 34.7 परसेंट जाता है एनडीए के खाते में। चलते चलते आपको ताज़ा खबर बता दें जो मैंने आज ही अखबारों में पढ़ी कि अडानी की संपत्ति पाँच लाख करोड़ रुपया घट गई है और अंबानी की संपत्ति पैंसठ हज़ार करोड़ रुपया बढ़ गई है। आठ लाख उन्नीस हज़ार उन्नीस लाख करोड़ के साथ मुकेश अंबानी टॉप पर है और 49 परसेंट गिरकर सवा पाँच लाख करोड़ रुपए के साथ अडानी की संपत्ति घट गई है। अब इनकी ये सूची में कितने नंबर पर हैं ये पता नहीं। चलिए, शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, घंटी जैसी आकृति दबा दीजिए और मेंबरशिप ड्राइव ड्राइव में भी अगर आप जाना चाहते हैं तो आप प्लीज़ जाइएगा। वीडियो आप मेरा देख ही रहे हैं, आपके सुझाव के लिए मैं आप सबके सुझाव आमंत्रित करता हूं, उनके जवाब भी देने की कोशिश करता हूं। विद्रोही सेवन मेरा ट्विटर हैंडल है, Vijay Vidrohi सेवन के नाम से मैं इंस्टाग्राम पर हूं और फेसबुक पर मेरा पेज है Vijay Vidrohi page. Please Facebook पर भी मुझे फॉलो कीजिए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।